क्या आपको पता है आपके शरीर में कितने जॉइंट्स होते हैं? क्या आप जानते हैं शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं? चलिए शुरू करते हैं आज अपना टॉपिक। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? बहुत बहुत अच्छे हो? अरे यार निराश मत हुआ करो, एनर्जेटिक रहो। जिंदगी ऊर्जा का नाम है, ये ऊर्जा रूपांतरण है। तो मस्त रहिए, हेल्थी रहिए, हैप्पी रहिए। समस्या आएगी दूर हो जाएगी, घबराना नहीं भाई। डिप्रेशन वालों, जिनको समस्या है एंजाइटी की, जिन्हें है डिप्रेशन की, आप लोगों के लिए खासकर हमेशा एक चीज बोलता हूं, अपने आज में जियो, भागेगा डिप्रेशन। और मेरी प्राणायाम वाली विधि फॉलो करना। चलिए टॉपिक पे आते हैं, हमारे जोड़ों की समस्याएं और जोड़ों की समस्याओं से निजात पालें और जोड़ों की समस्या ना हो तो मैं आपको एक चीज बताऊं, बूढ़े देर से बनोगे आप लोग। आ रही है मेरी बात? आप बूढ़े देर से बनने वाले हो। चलिए, पहला क्वेश्चन पूछा था मैंने आपसे, क्या बताओ बताओ कमेंट बॉक्स में लिख देना कि हमारे शरीर में कितने जोड़ होते हैं। तो आंसर है 360 जोड़। अगर ये जोड़ ठीक है, सुबह उठते हो, बैठते हो, पॉटी जाते हो, गर्लफ्रेंड से बात करते हो तो फोन हाथ पे लगा के रखते हो, हाथ धोते हो, नहाते हो, कपड़े पहनते हो, खाना खाते हो, चलते हो, देखते हो, गर्दन मोड़ते हो, सब जगह होता है जोड़ों का उपयोग। अगर जोड़ ही नहीं ठीक है तो आप रहेंगे कैसे ठीक, कैसे दिखेंगे जवान? अरे मेरी बात समझ? तो अपने जोड़ों को रखना है स्वस्थ और दिखना है बुढ़ापे में भी जवान जैसा। क्या कारण है हमारे जोड़ खराब होते हैं, अब ये जान लीजिए और उन कारणों को हटा दीजिए, वही लाभ है। पहला कारण, अपना वेट बढ़ने मत देना। ओवरवेट हुए जोड़ों पे डबल प्रेशर पड़ेगा नहीं पड़ेगा? यस और नो? सुनाई दे रहा है? अपने जोड़ों पे प्रेशर मत पड़ने देना, वेट को कंट्रोल करो, जोड़ों की समस्या कम से कम होगी। पॉइंट नंबर टू, जो बकर बकर मुंह चलता रहता है ना हर टाइम, ये आंटियां लोग 45 साल के बाद इतना खाती हो यार, देखते हो ना 40 में कितनी अच्छी दिखती हो और 45 आते आते ये भैंस जैसी बन जाती हो। आपको तो लज्जा भी नहीं आती। मुझे बहुत लज्जा आती है जब मेरी कोई स्टूडेंट मोटी दिखती है तो साफ साफ बोल देता हूँ उनको, मैं घबराता नहीं हूँ, कोई बुरा मानने वाली बात नहीं है, हम पतले हो सकते हैं। तो यही काम लड़कों के लिए भी है। तोंद निकल जाती है, आठ आठ महीने का पेट आप लोगों के तोंद पे लटका रहता है पेट पे, शर्म आती है कि लड़का कहूँ आप मे प्रेग्नेंट फीमेल की तरह लगने लग जाते हो। It's very true.
आपकी तोंद ऐसे बाहर आ जाती है, बड़े गंदे लगते हो आप, पता है आप लोग। तो यानी आपका बेमतलब चरना कंट्रोल करना पड़ेगा जो एक्स्ट्रा खा रहे हो। कंट्रोल योर खाना, खान पान। अब खान पान में क्या खाना है सुन लीजिए, पॉइंट वाइज बताता हूँ। हाई सैचुरेटेड फैट से बिल्कुल अवॉइड कर दो। अब वो किसमें पाया जाता है? पैकेट बंद वाले आहार बिल्कुल बंद कर दीजिए। मांस, फुल फैट वाला दूध, केक, बिस्किट, मक्खन, नारियल तेल घुटनों को लिए बहुत ज़्यादा खराब है, जॉइंट्स के लिए बहुत ज़्यादा खराब है। आपकी कार्ट कार्टिलेजेस बोलते हैं ना, कार्टिलेजेस खराब हो गई है, वो कमज़ोर हो जाती हैं। आ रही है बात समझ? नहीं आएगी ना, क्योंकि अब आपके वो दिल पे ना हर्ट कर रही है, ठीक नहीं होना चाहते ना, फिर नी रिप्लेसमेंट पे भागते हो। बस ये सब डॉक्टरों ने बताया मुझे, कह रहे सर अगर ये लोग ऐसे ऐसे फॉलो करने लगे इनको नहीं होने वाली घुटनों की बीमारियां, जॉइंट्स पेन ना होने वाले। लेकिन मानेगा कौन? चलिए अब अगले हिस्से पर आते हैं। फिर भैया hira क्या खाएं? ऑलिव ऑयल का यूज करो जी, किसने मना किया है? सरसों का तेल का उपयोग करो जी, किसने मना किया है? सब घुटनों के लिए बहुत अच्छे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपके जॉइंट्स बड़े अच्छे रहेंगे। देसी घी की एक चम्मच दिन में ज़रूर शरीर में जानी चाहिए, एक चम्मच, ठीक है। फाइबर की डाइट लो जी आप, विटामिन डी लो आप। सूर्य देवता बैठे हुए हैं, सुबह सुबह तैयार रहते हैं छह बजे, वो घर से डेली निकलते हैं, छुट्टी नहीं मारते कभी भी। हम लोग बड़ा छुट्टी मारते हैं। सुबह छह बजे बेचारे आके बालकनी में खड़े हो जाते हैं, अरे भाई कोई है, टक टक डोर पीटते हैं, फिर वो रुकते थोड़ी हैं, कहते ले लो मुझे, फ्री में मिल रहा हूँ। विटामिन डी ले लोगे तो जोड़ों के दर्द नहीं होने वाले आपको। समझ आ रहे हैं ना, जवान दिखने के लिए बहुत ज़रूरी है। अब आता है भैया क्या लें और क्या करें? एक्सरसाइज करो भाई, पार्क में जाओ, जॉगिंग करो, रनिंग करो, साला कुछ तो करो, स्केटिंग करो, स्विमिंग करो, चलाओ शरीर को और इसको चेंज करते रहो। बस आपके जो जॉइंट्स पेन है नहीं होंगे और वो रहेंगे ठीक ठीक। तो कहा जाता है अगर रहेंगे जोड़े मजबूत तो बुढ़ापे में भी रहेंगे जवान, वरना डंडी आ जाएगी चालीस साल में हाथ में और टेढ़े मेढ़े होके चलोगे आप। क्या आपको अच्छा लगेगा? नहीं ना? चलिए अब बहुत हो गई बात, काम की बात पर आते हैं दोस्तों। अपने जोड़ों का आप रखें ध्यान, बहुत ज़रूरी है। इन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आपको बेनिफिट मिलना ही मिलना है। अगर नहीं करोगे तो नुकसान किसका हो रहा है? अगर मैं नहीं करूँगा तो नुकसान मेरा होगा नहीं होगा? अगर आप नहीं करोगे तो नुकसान पड़ोसियों का नहीं होने वाला, आप ही का होने वाला है। तो मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, अपने जॉइंट्स को ठीक रखने के लिए ये छोटे-छोटे काम करें, स्वस्थ रहें, सुखी रहें, मुस्कुराते रहें। परमपिता आपको खुश रखे। धन्यवाद।
और कुछ कहना था मुझे? हाँ कह देता हूँ। एक काम और करना है आपको, सोडियम और पोटेशियम को भी मेंटेन
नमस्कार दोस्तों, क्या आपको भी है कोई समस्या? क्या आपको चाहिए समाधान? तो इस चैनल को करें सब्सक्राइब और इस चैनल के सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। धन्यवाद।
रखिए अपनी बॉडी के अंदर में, बहुत ज़रूरी है। और अपने पॉस्चर्स को ठीक करके बैठें। मोबाइल, जैसे मेरे को आप बिलीव करेंगे, मोबाइल लेके बैठा रहता था पागलों की तरह, कंधों में दर्द आ गया मेरे, कमर में दर्द आ गया, गर्दन टेढ़ी हो गई मेरी। ये सच में पॉस्चर्स को ठीक करके बैठे, वरना काम खराब है बहुत बुरा। कमर सीधी करने की कोशिश करें। Thank you.